हेलो एवरीवन, ये साइंस के electricity टॉपिक में एक सब टॉपिक है डीसी बैटरीज। इसमें हम पढ़ेंगे क्या होती हैं बैटरीज। तो सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है सेल। सेल क्या होता है? सेल, अगर हम electric सेल की बात करें, यहाँ पे एक बायो में भी सेल होता है, हम यहाँ पे electric सेल की बात करेंगे electricity में। तो electric सेल क्या होता है? जिसमें केमिकल रिएक्शनें होती हैं। सेल के अंदर क्या होती हैं? केमिकल रिएक्शंस होती हैं और ये उसको कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो electric सेल क्या होता है? एक डिवाइस होता है जो कन्वर्ट करता है कि केमिकल एनर्जी को इनटू electric एनर्जी। अब ये जो रिएक्शंस इसके अंदर होती हैं ये खुद होती हैं, हम सेल लगाते हैं और उसके अंदर खुद ही रिएक्शन स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। आयंस वाली रिएक्शंस होती है, रिडॉक्स रिएक्शंस होती हैं, ऑक्सीडेशन रिडक्शन होती है। इसलिए हम बोलेंगे जो खुद हो जाती है ना, खुद हो जाती है, उनको कहते हैं स्पॉन्टेनियस। और जिसमें लॉ इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हो, लॉस या गेन, उनको कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन। तो एक electric सेल एक डिवाइस होता है जो कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, जो आप कह सकते हो which convert spontaneous redox reactions. कौन सी रिएक्शंस होती हैं इनमें? सेल में कौन से टाइप की रिएक्शंस होती हैं? सेल में स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे नोट में दो वर्ड निकलते हैं हमारे पास, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन। तो फर्स्ट आ जाता है रिडक्शन। रिडक्शन, रिडक्शन का मतलब क्या होता है? Gain of electrons, gain of electrons. और दूसरा वर्ड होता है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो ये दो वर्ड। अब एक और बात देखना कि एक इलेक्ट्रोड होता है, इलेक्ट्रोड रॉड होती है जो सेल में डाली होती है हमने, ठीक है, वो दो होती हैं, एक होती है एनोड, एक होती है कैथोड। अब प्रॉब्लम बच्चों को ये आती है कि कैथोड कौन सा इलेक्ट्रोड होता है और कैथोड पे कौन सा प्रोसेस होता है, रिडक्शन या ऑक्सीडेशन। तो देखो रिडक्शन का पहला वर्ड जो है वो आर है। आर क्या होता है? कॉन्सोनेंट होता है, पता है आपको, कॉन्सोनेंट। और ऑक्सीडेशन का पहला वर्ड क्या है? ओ, जो एक वॉवल होता है। तो देखो रिडक्शन का आर है ना, हमारे पास दो वर्ड है, याद करने का एक ट्रिक क्या है, कैथोड और एनोड। रिडक्शन का आर जो है कॉन्सोनेंट है, तो कहाँ पे होती है रिडक्शन? कैथोड पे होती है। कैथोड पे कौन सा प्रोसेस होता है? रिडक्शन। और ऑक्सीडेशन क्या होती है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ये कहाँ पे होती है? एनोड पे। तो याद करने का है आर, आर कॉन्सोनेंट, तो कैथोड और एनोड में से कॉन्सोनेंट सी होता है, ऑक्सीडेशन एनोड पे। तो ये दो वर्ड्स हैं, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ये याद रखना है आपने। तो सबसे पहला आ जाता है सेल क्या होता है, जो कन्वर्ट करता है केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी। कौन से टाइप की रिएक्शन होती है सेल में? स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन। दो इलेक्ट्रोड्स, दो प्रोसेस होते हैं। रिडॉक्स का मतलब आर ई का मतलब रिडक्शन और आर ई डी का मतलब हो गया रिडक्शन और ओ एक्स का मतलब हो गया ऑक्सीडेशन। तो दो प्रोसेस होते हैं कौन कौन से? रिडक्शन और ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो रिडक्शन का मतलब क्या होता है? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे होता है? ये कैथोड पे होता है। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ पे होता है? एनोड पे। battery, सबसे पहली battery किसने डिस्कवर की थी? अलेक्जेंड्रा वोल्टा ने। अलेक्जेंडर डी वोल्टा ने, डी वोल्टा ने, फ्रेंच था ये, इसने डिस्कवर की थी फर्स्ट battery. कब? 1800 में। तो battery क्या, कैसे बनती है? जब बहुत सारे सेल्स मिल जाते हैं तो बन जाती है battery. जैसे हम इन्वर्टर की battery देखते हैं तो उसमें देखा आपने जो इन्वर्टर की battery होती है उसमें सेल्स पड़े होते हैं बड़े सारे। ये देखो इन्वर्टर की battery, ये दिख रही है आपको, ये battery. ये जो ऊपर की तरफ ये पड़े हुए हैं, कितने सेल लगे हैं इसमें? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सेल लगे हुए हैं इस battery में। तो ये कॉम्बिनेशन है सिक्स सेल्स का एक battery बनी हुई है, ठीक है। दिया भी है यहाँ पे लिव फास्ट इन्वर्टर battery, ठीक है। तो इसके इसमें सेल्स लगे हुए हैं। तो यहाँ पे कितने, एक अगर सेल दो वोल्ट भी देगा तो छः सेल कितने, बारह वोल्ट battery होगी। तो अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक आ जाता है battery क्या होती है? Combination of two or more cells. और battery जो होती है ना वो डायरेक्ट करंट प्रोड्यूस करती है। डायरेक्ट करंट, डायरेक्ट करंट क्या होती है? जिसमें करंट की डायरेक्शन हमेशा सेम रहती है। इसको ऐसे, ये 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 जो सिंबल बनाया ना, ये एक सेल का सिंबल है। बड़े वाला जो होता है वो पॉजिटिव होता है और छोटे वाला जो होता है वो नेगेटिव होता है। तो कॉम्बिनेशन ऑफ सेल, ये एक लगा दिया सेल पॉजिटिव और नेगेटिव, ये दूसरा सेल लगा दिया इसी, और बीच में सो ऑन सो ऑन कर लिया, ये क्या बन गया? battery का सिंबल। तो battery और सेल का सिंबल क्या होता है? सिंगल होता है, बड़े वाला पॉजिटिव होता है, छोटे वाला नेगेटिव। और battery का सिंबल क्या होता है? एक बड़े वाला पॉजिटिव और नेगेटिव। और ये ये कौन सी करंट्स होती हैं? डायरेक्ट करंट। तो जो हमारे घर में आती है ना करंट, जो घर में लाइट आती है वो अल्टरनेटिंग करंट होती है, वो हमेशा एक साइड कभी पॉजिटिव होता रहता है कभी नेगेटिव, लेकिन इसका हमेशा एक पॉजिटिव रहता है और एक नेगेटिव रहता है।
ये देखो, ये सिंबल होता है अल्टरनेटिंग करंट। सर्कल सा ड्रा कर देना, उसके अंदर ये जेड साइन सा डालना, ये हो गया किसका सिंबल, अल्टरनेटिंग करंट का। नेक्स्ट आ जाता है टाइप्स ऑफ batteries. Batteries दो टाइप्स की होती है, कौन कौन सी, प्राइमरी battery और सेकेंडरी battery. प्राइमरी battery क्या होती है, जो नॉन रिचार्जेबल होती है, जैसे हम सेल नहीं लेते मार्केट से, ये इस टाइप के सेल, ड्यूरा सेल, तो ये क्या होते हैं, ये not rechargeable. जब ख़त्म हो जाते हैं तो हम इनको क्या करते हैं, फेंक देते हैं, तो ये ड्यूरा सेल, ठीक है। और कुछ होते हैं जो क्या होते हैं, रिचार्ज हो जाते हैं, उनको बोलते हैं सेकेंडरी। प्राइमरी सेल्स क्या होते हैं, या प्राइमरी बैटरीज कौन सी होती हैं, जो नॉन रिचार्जेबल होती है। इसमें रिडॉक्स रिएक्शन होती है ना, आपको पता है, स्पॉन्टेनियस खुद ही हो जाती है, लेकिन वो इरिवर्सिबल होती है। कैसी रिएक्शंस होती हैं, irreversible spontaneous redox reaction. Irreversible का मतलब क्या हुआ, जो एक बार हो जाएँगी वो दोबारा नहीं होंगी फिर दोबारा से, ठीक है, जैसे ड्राई सेल हो गया। सेकेंडरी क्या होते हैं, रिचार्जेबल। इसमें जो रिएक्शंस होती हैं वो कैसी रिएक्शंस होती हैं, रिवर्सिबल, बार बार होती रहेंगी, ठीक है। एक बार आप पहले battery यूज करोगे, फिर डिस्चार्ज हो जाएगी, दोबारा से चार्ज करोगे, फिर यूज हो जाएगी। जैसे कि lithium-ion battery हो गई, लेड एसिड battery हो गई जो हम घर में यूज करते हैं। ये थी बैटरीज की इंट्रोडक्शन, डीसी बैटरीज की। तो सेल पता चल गया, एक डिवाइस होता है जो कौन सी रिएक्शंस होती हैं, स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन। रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दो वर्ड याद रखने हैं। रिडक्शन होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, कहाँ पे होता है ये, कैथोड पे। ऑक्सीडेशन क्या होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, कहाँ पे होता है, एनोड। battery क्या होती है, combination of two or more cell, और battery में से कौन सी करंट प्रोड्यूस होती है, डायरेक्ट करंट, ऐसे शो करते हैं। ये एक सेल आ गया सिंगल, ये कॉम्बिनेशन, और अल्टरनेटिंग को कैसे बीच में सर्कल डाल के Z sign. Types of batteries दो टाइप की होती है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी क्या होती है, नॉन रिचार्जेबल, जिसमें रिएक्शंस क्या होती हैं, इरिवर्सिबल, और सेकेंडरी क्या होती हैं, रिचार्जेबल, जिसमें रिएक्शंस कौन सी होती हैं, रिवर्सिबल, ठीक है। Okay, thanks a lot for listening. Next lecture आ जाएगा सून।